आदाब, नमस्कार साथियों, आज हम लोग एक ऐसे विषय के बारे में पढ़ेंगे जो हमें ये अधिकार देता, अगर हम पढ़ा रहे हैं तो वो हमें अधिकार दे रहा है, वो विषय है संविधान। आप पढ़ रहे हैं तो ये अधिकार किसने दिया? ये संविधान ने दिया। आइए हम लोग एक त्याग और बलिदान के साथ हम लोग आज संविधान को पढ़ेंगे और बहुत सत्यनिष्ठा की तहत से हम लोग संविधान का अध्ययन करेंगे साथियों। सबसे पहले संविधान यानी कि संविधान को इंग्लिश में Constitution कहा जाता है और एक विषय एक ऐसे ही मिलता जुलता शब्द सुनते होंगे जिसे Polity कहा जाता है। Polity को हिंदी में राजव्यवस्था कहा जाता है। यानी कि कभी-कभी होता है कि Constitution और Polity को भी कभी एक समझ बैठते हैं, लेकिन आइए हम लोग आज बेसिक फंडामेंटल जानकारी समझेंगे कि आखिर Constitution मतलब क्या होता है और ये Polity मतलब क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले संविधान किसे कहते हैं, यानी कि what do you mean by constitution, constitution किसे कहते हैं? तो संविधान उन प्रावधानों का संग्रह है जो किसी देश की शासन व्यवस्था को चलाया जाता है। यानी कि संविधान उस प्रावधानों का संग्रह है जो किसी देश की शासन व्यवस्था को चलाया जाता है। आखिर ये प्रावधान क्या होते हैं? संविधान में कुछ प्रावधान किए गए हैं, तो संविधान में क्या प्रावधान किए गए हैं? तो संविधान में आपका प्रस्तावना है, यानी कि अनुच्छेद है, भाग है, खंड है, उपखंड, उपखंड है। इसके बाद संविधान में शासन, शासन का मतलब क्या होता है? शासन का मतलब होता है सार्वजनिक जीवन। सार्वजनिक जीवन हमने लिखा है कि शासन का मतलब होता है जिसके आधार पर सार्वजनिक जीवन का संचालन किया जाता है। सार्वजनिक जीवन मतलब हम सभी का। सार्वजनिक मतलब समझिए, अगर जैसे मान लीजिए मंदिर, मंदिर क्या है? ये सार्वजनिक, सार्वजनिक स्थल, ये सबों के अधिकार, समाज के सभी वर्गों का अधिकार है, इसे सार्वजनिक स्थल कहा जाता है। यानी कि सब हम सब का हो, उसे सार्वजनिक जीवन कहते हैं। दूसरी शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि सरकार जो कुछ करती है और जिस तरीके से करती है उसे शासन कहते हैं। मतलब सरकार किस तरह सार्वजनिक जीवन में, अब जैसे देखिए समझिएगा, ये जैसे मान लीजिए एक परिवार है, एक परिवार में हमारी बहन भी है, माँ भी है और पिता भी है, भाई भी है। तो पिता के साथ हम अलग, पिता के साथ हम अलग डिसिप्लिन में आएंगे, बहन के साथ हम अलग व्यवहार में बिहेव में आएंगे, अपनी बीबी के साथ अलग बिहेव में आएंगे। अब सबके साथ जैसे कोई दोस्त है तो दोस्त आया उधर से, क्या भाई क्या हाल है तुम्हारा। और वही अगर धर्म हम पिता के साथ निभा दें, क्या क्या पिताजी क्या बे क्या हाल है, अगर इस तरह कर दें तो क्या होता है कि असमा, और वो और ऐसा अगर बिहार और यूपी में कीजिएगा तो पता चलेगा ना, तो कूट देगा और थूर भी देगा, सब चीज कर देगा, समझे ना, समझे। तो संविधान ये हमें सिखाता है, डिसिप्लिन रहने के लिए हमें संविधान सिखाता दोस्तों। आज हमें बोलने का जो अभी जो बोलने का अधिकार है ये संविधान देता है। एक बार इस संविधान के भी गाथा गाइए। और संविधान, संविधान उन प्रावधानों का संग्रह है जिस पर, जिस आधार पर किसी देश का शासन व्यवस्था को चलाया जाता है। और शासन व्यवस्था मतलब होता है कि किसी देश, मतलब किसी देश में सरकार क्या करती है, किस तरीके से करती है, उसे शासन कहते हैं। और शासन का मतलब दूसरी शब्दों में हम कह सकते हैं कि शासन जिनके आधार पर सार्वजनिक जीवन का संचालन किया जाता है उसे शासन कहते हैं। इन दिस क्लियर पॉइंट। संविधान में आपका प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, भाग है, अनुच्छेद है, खंड है, उपगण, उपखंड है, अध्याय है, चैप्टर है, समझे। इस सब के बारे में हम लोग क्या होता है अनुच्छेद, क्या होता है भाग, क्या होता है खंड, क्या होता है उपखंड, इस सब के बारे में हम लोग विस्तार से अध्ययन करेंगे, ठीक है। वो आगे चल के, अभी फिलहाल हम लोग समझते हैं कि संविधान क्या है। संविधान का स्वरूप सैद्धांतिक है, अर्थात संविधान बताता है कि देश का शासन किस प्रकार किया जाना है और किस प्रकार कानून बनेंगे। मतलब संविधान हमें ये सिखाता है, संविधान हमें ये कहता है कि सिद्धांतिक, जैसे देखिए कहता है कि चोरी करना पाप है, ये तो सिद्धांतिक रूप में सिद्धांतिक रूप में कह दिया है चोरी करना पाप है भैया, लेकिन इसको व्यवहार में, क्या व्यवहार में ऐसा माना जाता है? अगर ऐसा सब मान लेता तो चोरी नहीं होता, चोरी होता नहीं होता। तो इस ये सही मतलब जो सिद्धांतिक रूप में जो बात कहा गया वो संविधान है, और जो व्यवहार रूप में लागू करते हैं वो Polity है, वो राज व्यवस्था है, समझ रहे हैं। तो संविधान किसे कहते हैं, तो फिर से हम फिर से एक बार परिभाषा करेंगे कि संविधान किसे कहते हैं। तो संविधान उन संसाध उन प्रावधानों का संग्रह है जो किसी देश की शासन व्यवस्था को चलाता है, किसी देश की सार्वजनिक प्रावधानों को चलाता है, मतलब सार्वजनिक व्यवस्था को चलाता है, उसे संविधान कहते हैं। इन दिस क्लियर पॉइंट। जैसे एक बार ऐसे समझिए आप, मान लीजिए एक घर है, एक घर है, इस घर में हमारी मेहरारू भी है, ये हम भी हैं, ये हमारी बहन भी है, ये हमारी माँ भी माँ है, ये हमारे पिताजी हैं, ठीक, और ये हमारे भाई जी हैं, ठीक है। तो अब देखिए कि हम सार्वजनिक, अब तो और एक गांव, इसी तरह कई मतलब कई घर हैं, सबके घर में यही है, माँ बहन, माँ बहन पिताजी सब हैं, करीब टोटल मिला के आठ घर है, टोटल मिला के आठ घर है। तो अब व्यक्तित्व जीवन में क्या करते हैं उसका कोई मतलब नहीं, हम लोग कैसे मिलजुल कर रहेंगे। अगर मान लीजिए हम, अगर मान लीजिए हम हिंदू हैं और ये बगल वाला घर मुस्लिम है, तो ये दोनों देखकर, ये एक दूसरे को देखकर हीन दृष्टि से देखेगा तो कभी एक साथ रह सकता है। तो ये दोनों साथ साथ रहने के लिए एक नियम कानून लगाया गया जिसे संविधान कहते हैं। वो सार्वजनिक रूप में हमें रखता है, यानी कि सार्वजनिक, यानी कि हमें सार्वजनिक जीवन का संचालन करता है, हमने एक साथ रहने के लिए प्रेरित करता है, उसे हम लोग संस-, हम लोग उसे संविधान कहते हैं। और Polity क्या होता है, Polity के बारे में हम लोग समझते हैं। संविधान को लागू करने में जो भी मुद्दे उभर कर आते हैं, जो भी मुद्दे उभर कर आते हैं उसे राज व्यवस्था, उसे Polity कहते हैं। राज व्यवस्था संविधान का व्यवहारिक प्रयोग है। मतलब समझने का अर्थ ये है कि हमने आपको अभी एक एग्जाम्पल दिया कि चोरी ना करो, झूठ ना बोलो, झूठ बोले कौआ काटे, ये सिद्धांतिक रूप में है, लेकिन क्या हम लोग व्यवहार में ऐसा करते हैं? किसी के साथ झूठ बोलते हैं तरह तरह का, जैसे आप अपने जीवन में अपनी वाली से तरह तरह का वादा करते हैं, काश तुम मेरी एक बार जिंदगी में मिली रहती, कितना मजा आता, जिंदगी ही पूरा स्वर्ग स्वर्ग हो जाता, जिंदगी जो है इतना मस्त होता, काश तुम मिली होती। ठीक एक महीना एक दो साल के बाद उसका जिंदगी स्वर्ग से नरक बनना शुरू हो जाता है। तो हम लोग वायदा बहुत बड़ा बड़ा करते हैं। एक बार तुम कहते हैं कि अगर तुमसे हम शादी तभी करेंगे जब आईएएस निकल जाएगा। कहावत नहीं है कि जब बिहारी का दिल टूटता है तो आईएएस निकलता है। तो अगर ऐसा होता है तो हर गली मोहल्ला का लड़का आईएएस ऑफिसर होता है, समझ रहे हैं? तो हम कई बड़े बड़े वादे वायदे करते हैं, लेकिन उसको निभा पाते हैं? नहीं निभा पाते हैं। जो वादा किए वो सिद्धांत, वो संविधान है, और जो निभा नहीं पाए उसे Polity. अब उसी वादा करने में जो जो काम क्रिया हुआ, काम क्रिया हुआ, कभी उसको शॉपिंग कराने, कभी उसको खाना खिलाने, कभी उसको गुपचुप खिलाने, गुपचुप, गुप हमारा गुपचुप, कभी गुपचुप खिलाने में जो भी चीज हुआ, तो हम गुपचुप भी खिला रहे हैं तो कहीं झूठा झूठा मतलब झूठे वादे से खिला रहे हैं अपना काम निकालने के लिए। तो ये सब क्या हुआ, ये Polity हुआ। इसका एग्जाम्पल फिर इस तरह समझिए, जैसे मान लीजिए एक लड़का है और एक कन्या है, एक लड़का है और एक कन्या है, वो कहीं बगल के लॉज में रहती थी, लड़का भी कहीं बगल के लॉज में रहता था। समझिएगा, एकदम ध्यान से सुनिएगा। दोनों में नयनचार हुआ, दोनों कोचिंग साथ साथ पढ़ने गया, दोनों में नयनचार हुआ। लड़की मिली कि तू हमरा के फोन दे दो, तू अपना नंबर दे दो हमरा के, हम मेरे पास फोन नहीं है बाबू, हम कैसे बात करेंगे। अब धीरे धीरे नयनचार से कहाँ चला गया, फोन पर चला गया। ये छोड़वा जो है इतना पागल हो गया, सूरत देखकर इसको फोन दे दिया। और जब फोन दिया तो रात भर लगले है, कैसे है, बाबू ने खाना खाया, बाबू ने हंसा, बाबू ने पानी पिया, करते रहा। तो इसके बाद अब उसको आकर्षित कैसे करेंगे? जैसे खुदा के लिए एक मूवी है, मूवी देखिएगा, उसमें अभी हम उस पर बात नहीं करेंगे। तो वो जो है बड़ा बड़ा वादा करने लगे। अब देखिए वो आकर्षित कैसे होगा? अब शुरुए दिन बोल दीजिएगा देखो हमरे पास हमरे हम तुमसे तभी दोस्ती करेंगे जब तुम जो है हमको जो है गाड़ी खरीद के दोगे। लड़का अगर कहेगा तो लड़कियां क्या तुमको लगता है कन्या तुम्हारे नज़दीक आ सके? नहीं आएगी। अब ये लड़का क्या कहता कि अब इसको तो किसी तरह से फंसाना है जाल में, तो कहेगा, कहेगा कि हम बड़े बड़े वादे, बड़े बड़े वादे कस्में करेंगे, जाएंगे पार्क में घूमने के लिए, एकदम बड़े बड़े वादे कस्में करेंगे, बाबू हम तुमको कभी ज़िंदगी भर नहीं छोड़ेंगे, हम तुम्हारे बिना रह नहीं पाएंगे। तो अगर ऐसा हो जाता, अक्सर जो है ऐसा नहीं होता है, सारे वायदे कहा, कहा जाता है कि वायदे किए, वायदे ख़त्म हो गए। जब वायदे ख़त्म हो गए तो अब हमने सिद्धांतिक रूप में बहुत बड़े वायदे किए थे, क्या हमने वायदे को पूरा पाया? नहीं पूरा पाया। आज इस अगर पूरा भी पाया तो वादे करने में जो भी कष्ट उष्ट हुआ उसी को Polity कहते हैं। अ-, अक्सर, लेकिन अक्सर ये याद कीजिएगा, लेकिन अक्सर ये प्यार वाला वायदा नहीं होता है। अगर ये होता तो पीवा से पहले हमार रहेलू का गाना नहीं निकलता, समझे? तो ये गाना भी जो है ना हमारा समाज का आईना है, समाज को दर्शाता है ये गाना। अगर सौ अक्सर देखा जाता कि सौ परसेंट में निन्यानवे परसेंट का आदमी का ब्याह शादी, मतलब गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का शादी नहीं होता है, तो वही जाएगा कौन? याद करो जहिया कुंवार रहेलू पीवा से पहले हमार रहेलू। देखिए ये ही, ये आपका भोजपुरी वर्जन है, हिंदी वर्जन भी आया था इसका, हिंदी वर्जन आया था आपका, बहुत पहले आया था हिंदी गाना। ये था कि तू, तू फू-, तू फूल है किसी और की मगर चाहता कोई और, ऐसा ही कुछ गाना था ना हिंदी में। तो आइए हम लोग सब्जेक्ट को समझते हैं। तो उसी तरह हम लोग बड़े-बड़े वायदे करते हैं, जो बड़े-बड़े सैद्धांतिक रूप में बड़े सही बात है, सब वायदे करते हैं, वो सैद्धांतिक रूप है, लेकिन जो निभा नहीं पाते हैं या निभाने में जो प्रॉब्लम आता है उसे Polity कहते हैं, सैद्धांतिक रूप में संविधान कहते हैं। तो वही है, संविधान को लागू करने में जो विषय और मुद्दे उभर कर आते हैं उसे राजव्यवस्था कहते हैं। राजव्यवस्था संविधान का व्यवहारिक प्रयोग है। जैसे अनुच्छेद 14 कहता है, अनुच्छेद 14 कहता है कि विधि के समक्ष समानता, यानी कि कानून के नजरों में सब। आइए अनुच्छेद क्या होता है थोड़ा सा अभी, थोड़ा सा अभी सुन लीजिए, अभी ये कान को तराशने दीजिए, थोड़ा थोड़ा सा तराशने दीजिए। इसके बाद जो है ना, कहता है कि भूखा जब, भूखा व्यक्ति जब खाना खाता है तो बहुत स्वाद लगता है, तो उसी तरह कान को अभी तराशने दीजिए, इसके बाद सुनेगा अनुच्छेद 14, अनुच्छेद क्या होता है, भाग क्या होता है, ग-, गजब मजा लगेगा, ठीक है। तो अनुच्छेद चौदह कहता है कि विधि के समक्ष समानता कहता है, मतलब यह संविधान में प्रावधान है, सिर्फ इतना लिख दिया है भारत के संविधान में लिखा कि विधि के कानून के नजरों में सभी समान हो, ठीक है। अब कानून के नजरों में सभी समान हो तो एक बात बताइए, अगर कानून के नजरों में सभी समान हो तो आरक्षण, आरक्षण दिया गया है, ये क्यों? तो ये अब हम अभी आरक्षण उरक्षण का बात नहीं करेंगे। तो विधि के समक्ष यानी कि कानून के नजरों में सभी समान हो तो इसका मतलब क्या होता है कि सभी समान होना चाहिए, चाहे स्त्री पुरुष कोई भी, चाहे अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अत्यंत, अत्यंत पिछड़ा वर्ग हुआ, इसके बाद हुआ आपका अनुसूचित जाति जनजाति वगैरह, सब बराबर होना चाहिए, सब बराबर होना चाहिए। लेकिन इस कानून को लागू करने में बहुत चुनौती आता है। कि आप देखिए, जैसे मान लीजिए हमारे समाज में सबसे पिछड़ा वर्ग, सबसे अगर इतिहास को देखिएगा तो सबसे मतलब नीचे दबा कर रखा गया था शेड्यूल कास्ट को, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइबल को। तो सरकार ने क्या किया, उसको बराबर में लाने के लिए, बराबर में लाने के लिए उसको आरक्षण का व्यवस्था किया कि हम तुमको इसे ठेर रहे हैं, सरकार तुमको ठेर रहे हैं इसके बराबर में लाने के लिए, समझे। तो ये बात अलग है, हम अभी चर्चा नहीं करेंगे उसके बारे में। तो वही हम कहते हैं कि अनु, अनुच्छेद चौदह में कहता है विधि के समक्ष समानता, कानून के नजरों में सभी समानता हो। अब इस नियम को लागू करने में जो भी चुनौती, जो भी व्यवधान, जो भी कुछ प्रॉब्लम आएगा, उसी को हम लोग Polity कहेंगे। फिर से समझिए एक और एग्जाम्पल, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को हटाने के लिए जम्मू कश्मीर में इंटरनेट को बंद कर दिया गया, किया कि नहीं? तो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, कहा कि नहीं इंटरनेट जो है एक मौलिक अधिकार है, मतलब हर एक व्यक्ति को मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार बताएंगे दोस्तों, थोड़ा सा अभी एग्जाम्पल एक दो को दे देते हैं। अब अनुच्छेद तीन सौ सत्तर में यह प्रावधान किया गया कि जम्मू कश्मीर के लिए एक विशेष राज्य, मतलब एक विशेष राज्य दिया गया था उसको। तो अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को जब हटाया तो हटाने में जो भी प्रॉब्लम, जो भी चुनौती आया, उसको हम लोग कहाँ देखेंगे, Polity में। यानी कि एक बात समझिए कि Polity जो है संसद का कानून को देखता है। संसद क्या होता है दोस्तों, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे अभी। न्यायालय का निर्णय को देखता है, संस्थाएं देखता है। इसके अंदर तीन घटक आते हैं, तीन कारक आते हैं, संसद का कानून, न्यायालय का निर्णय और संस्थाएं आती है। तो ये था आपका राज व्यवस्था। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ये हम लोग समझते हैं, यानी कि हम हमने बताया था कि Polity के तहत तीन कारक आते हैं। मतलब Polity में जो है सबसे पहले तीन चीज को वैल्यू दिया जाता है। सबसे पहले संसद का कानून, न्यायालय का निर्णय मतलब निर्णय और संस्थाएं, ये तीन चीज है। यानी कि Polity के अंतर्गत तीन चीज के ही बारे में पढ़ा जाता है। यानी संसद ने कौन सा कानून बनाया, ठीक है, संविधान तो संविधान में तो ये बातें कह दिया गया, लेकिन संसद ने इस कानून को कैसे, हम लोग समझेंगे कि संसद क्या होता है। आइए पहले हम लोग समझते हैं कि सरकार, सरकार किसे कहते हैं और सरकार के कितने अंग होते हैं। तो सरकार किसे कहते हैं, हम लोग अक्सर बचपन से ही इस बात पर उथी करते हैं, मतलब भावुक, मतलब जानने की कोशिश में है कि सरकार कहते हैं किसको है। ऐसे तो सवा सारा सरकार हो जाता है, हम लोग बोल चाल की भाषा में भी बोलते हैं का सरकार का हाल है, तो वो सरकार अलग होता है। वह संस्था जो शासन चलाने का काम करती है, शासन मैंने बताया कि सार्वजनिक जीवन का संचालन होता है, उसी को शासन कहते हैं। सार्वजनिक मतलब एक साथ रहने के लिए, जो एक साथ रहने के लिए हमें जो संचालन करता है उसे शासन कहते हैं। वह संस्था जो शासन चलाने का कार्य करती है उसे सरकार कहते हैं। सरकार इतनी बड़े, भारत इतना बड़ा देश है, तो सरकार को चलाने के लिए अकेले सरकार थोड़ी चला पाएगी। तो सरकार के तीन अंग होते हैं। सरकार मतलब सरकार को चलाने के लिए ये तीन अंग आपस में काम करते हैं, सबका अलग-अलग डिपार्टमेंट है। पहला अंग हुआ विधायिका, दूसरा हुआ कार्यपालिका, तीसरा हुआ न्यायपालिका। ये विधायिका जो है ये कानून बनाती है, इसका काम है कानून बनाना। कार्यपालिका काम ही है कानून लागू करना, ये कानून बना देगा, ये लागू कर देगा। और न्यायपालिका का काम है अगर तुम झगड़ा, ये दोनों झगड़ा करेगा तो इसका निपटारा करेगा, यानी कि विवादों का निपटाना। न्यायपालिका यानी याद कीजिए ना, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सब क्या है, न्यायपालिका। ठीक है, अब विधायिका जो कानून बनाती है तो विधायिका दो तरीका से कानून बनाएगी। एक केंद्र में, केंद्र में कानून बनाने वाली संस्था को संसद कहते हैं और राज्य में कानून बनाने वाली संस्था को विधानमंडल कहते हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? देखिए, कानून बनाने वाली संस्था को विधायिका, विधायिका दो तरीके से काम करती है। एक केंद्र में यानी कि एक पूरे भारत में रहेगी और एक राज्य में, केवल राज्य में रहेगा, हर एक राज्य में रहता है। केंद्र में बनाने, जो केंद्र में जो कानून बनाता है उसे संसद कहते हैं। संसद भी अकेला कानून नहीं बनाता, उसके भी तीन अंग होते हैं, एक राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। संसद के कितने अंग होते हैं? तीन अंग होते हैं। केंद्र में कानून बनाने वाली संस्था को संसद, संसद के कितने अंग? तीन अंग, राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। कोई भी कानून पहले आएगा, अगर हमको केंद्र में पूरा कानून लागू करना है तो पहले लोकसभा में लाएंगे, लोकसभा के बाद राज्यसभा आ जाएगा, राज्यसभा में पास करने के बाद तब राष्ट्रपति। वो प्रोसेस होता है, वो हम आगे चल के बताएंगे कि क्या-क्या प्रोसेस होता है लोकसभा में, कौन सा विधेयक को जो है लोकसभा, ये विधेयक और कानून क्या होता है। अभी एक ही समझिए कि कानून, अभी एक ही वर्ड को समझिए, कानून आप समझते हैं तो जो वर्ड आप समझते हैं वही हम विधेयक वगैरह के बारे में अभी हम उतना चर्चा, प्रस्ताव वगैरह के बारे में अभी हम चर्चा नहीं करना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम अगर मान लीजिए ये कलम है, हम कह देंगे कि पूरा इंडिया को इसी कलम, पूरा इंडिया के जितने भी स्टूडेंट है इसी कलम से लिखना है, यही कलम से लिखेगा, अगर नहीं लिखेगा तो उसको जेल, जेल दे दिया जाएगा, ठीक है, जेल दंड का प्रावधान किया जाएगा। तो हमने एक बिल लाया, ये एक बिल हो गया, कहें कि ये ये कलम से लिखना है सबको। लोकसभा में पारित हुआ, फिर राज्यसभा में पारित हो गया, और राज्यसभा के बाद राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के पास गया, राष्ट्रपति हस्ताक्षर कर दिया, तो ये क्या हुआ, ये बिल पारित हो गया, यानी कि ये कानून लागू हो गया पूरा इंडिया में कि अब यही कलम से सबको लिखना है, ठीक है। और दूसरा राज्य में, राज्य, राज्य में कानून बनाने वाली संस्था को विधानमंडल कहते हैं। विधानमंडल आप अक्सर सुनते होंगे विधानमंडल, और कंफ्यूज हो जाता है विधानसभा होता है कि विधानमंडल होता है। तो विधानमंडल के दो अंग हैं, विधानमंडल के दो अंग हैं, विधानसभा और विधान परिषद। हर एक, अब हर एक राज्य में विधानसभा है, सात राज्य, सात राज्य में ही विधान, ये सात या छह राज्य में ही विधान परिषद है। हम लोग इसको समझेंगे, अभी समझिए कि विधानसभा और विधान परिषद। राज्य में, राज्य में कानून बनाने वाली संस्था को विधानमंडल, विधानमंडल के कितने अंग, दो अंग, विधानसभा और विधान परिषद, ठीक है। अभी इतना समझना है। कार्यपालिका क्या होता है, यानी कि संसद कहाँ होता है, केंद्र में कानून बनाता है, तो संसद का कानून Polity के तहत आता है। जो संसद जो कानून बना देगा वो किस, किसके तहत हम लोग पढ़ेंगे, संसद के कानून के तहत। अब देखिए ये समझ गए, विधायिका को आपने समझ लिया। अब कार्यपालिका को समझते हैं। कार्यपालिका मतलब होता है वह संस्था जो कानून लागू करती है, जो कानून लागू करने का काम करती है। लागू करने का काम दो जगह होता है, एक केंद्र में, जिस तरह यहाँ कानून बनाने का काम दो जगह हुआ ना, उसी तरह यहाँ लागू करने का काम भी दो जगह हुआ, केंद्र राज्य। केंद्र में लागू करेगा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद, ये सब लागू करने में यही सब का हाथ रहेगा। और राज्य में लागू करने का हाथ राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद। यहाँ भी मंत्री परिषद होता है। अभी फिलहाल ये मंत्री परिषद को हटा देते हैं, ठीक है, ये समझ रहे हैं कि नहीं। और इसके बाद न्यायपालिका जो विवादों का निपटारा करता है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सब क्या करता है, विवादों का नप-, अगर कोई झगड़ा झंझट करता है, ये विवादों का निपटारा करता है। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के बाद हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के भी बाद दीवानी न्यायालय, फिर फौजदारी न्यायालय, कई न्यायालय छोटे छोटे जिला अदालत वगैरह सब आते हैं। उस सब की चर्चा हम आगे चल, अभी सिर्फ आपको थोड़ा सा हम समझाने के लिए इसका लिए हैं, फिर इसको तो एकदम विस्तार से आगे चल के पढ़ाएंगे, समझे कि नहीं। यानी कि सरकार के कितने, तीन अंग, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। विधायिका जो कानून बनाती है, न्या-, कार्य, कार्यपालिका जो कानून लागू करती है, न्यायपालिका जो विवादों का निपटारा करती है। विधायिका के दो, विधायिका दो जगह होती है, केंद्र और राज्य में। केंद्र में कानून, केंद्र में कानून बनाने वाली संस्था को संसद, राज्य में कानून बनाने वाली संस्था को विधानमंडल कहता है। संसद के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। विधानमंडल के दो अंग होते हैं, विधानसभा, विधान परिषद। वो संस्था जो कानून लागू करती है उसे कार्यपालिका, कार्यपालिका के दो अंग, कार्यपालिका भी दो जगह, कानून लागू करने की संस्था भी दो जगह होती है, केंद्र और राज्य। केंद्र में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद लागू करते हैं, और राज्य में जो है राज्यपाल और मुख्यमंत्री वगैरह लागू करते हैं, और न्यायपालिका जो विवादों का निपटारा करता है।
अब देखिए संसद क्या कानून बना रही है ये Polity में पढ़ेंगे, और न्यायालय का क्या निर्णय दिया। अगर मान लीजिए कोई भी विवाद हो गया इस सब में, अगर कोई भी विवाद हो गया तो जैसे अगर मान लीजिए कोई चीज, अभी 370 का विवाद चल रहा था कि आपने हटाया ये किया, कार्यपालिका कोई हटाएगा तो कौन हटाएगा, यही कार्यपालिका ही हटाएगा, कार्यपालिका को ही हटाने का काम है। तो ये हटाने, कानून बनाने का तो काम विधायिका है, और कार्यपालिका भी विधायिका में होता है, कार्यपालिका का सदस्य विधायिका में भी होता है। अगर राष्ट्रपति, जैसे अगर प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री कार्यपालिका है, विधायिका भी है, समझे कि नहीं, वो हम बताएंगे आगे चल के। तो ये न्यायपालिका का नहीं, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने क्या निर्णय देगा उसको हम लोग Polity के अंदर पढ़ेंगे। और तीसरा हुआ संस्थाएं। तो संस्थाएं, संस्थाएं क्या होती है, तीन प्रकार की संस्थाएं होती है। पहला संवैधानिक, असंवैधानिक और गैर संवैधानिक। आप सुनते होंगे ये सब वर्ड। संवैधानिक संस्थाएं क्या होती है? संवैधानिक संस्थाएं वे संविधान जो संविधान में उल्लेख है, जिसका संविधान में पहले से उल्लेख किया गया, जब संविधान बना तभी से इसका उल्लेख है, उसे संवैधानिक संस्थाएं कहते हैं। जैसे वित्त आयोग, फाइनेंस, फाइनेंस कमीशन, निर्वाचन आयोग, ठीक है, निर्वाचन आयोग हुआ, ये सब क्या है, संवैधानिक संस्थाएं हैं। और दूसरा हुआ असंवैधानिक संस्था, वे जो वे संस्थाएं जो संविधान विरोधी है, जैसे नक्सलवाद। नक्सलवाद का भी तो अपना कानून है, लेकिन ये कानून क्या है, संविधान विरोधी है, समझ रहे हैं। सैद्धांतिक रूप पर तो नक्सलवाद को बढ़ा, बढ़, संविधान कहता है कि नक्सलवाद को बढ़ा दो, बढ़ा दो नक्सलवाद को, कभी नहीं कहता है, लेकिन ये संविधान विरोधी है। जैसे नक्सलवाद उल्फा वगैरह माओवादी संगठन हुआ। गैर संवैधानिक या संवैधाना संवैधानिकतर बोला जाता है इसे। गैर संवैधानिक कहता है कि वो संविधान में तो नहीं है, लेकिन कुछ उद्देश्यों को पूरा करने के लिए, कुछ उद्देश्यों के पूरा करने के लिए इस प्रकार की संस्थाओं का निर्माण किया जाता है। कहा जाता है कि जो संविधान में नहीं है लेकिन संविधान के आदर्शों का विरोधी नहीं है, मतलब संविधान का जो आदर्श है, जैसे देखिए समाज में प्रस्तावना क्या कहता है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए सामाजिक आर्थिक नागरिक सामाजिक आर्थिक सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म उपासना, मतलब हमें जो है न्याय अभी नहीं मिल रहा, अभी सभी वर्गों को न्याय नहीं मिल पा रहा है। अभी क्या अगर सभी वर्गों को न्याय मिल जाता तो गरीब अमीर का झगड़ा होता नहीं होता। तो इस न्याय को पूरी करने के लिए जो संस्थाएं बनाया जाता है, यानी कि जो आदर्शों को पूरी करने के लिए जो संस्थाएं बनाया जाता है उसे गैर संवैधानिक संस्थाएं कहते हैं। जैसे नीति आयोग। अब गैर संवैधानिक संस्थाएं भी दो प्रकार के होते हैं, एक सांविधिक होते हैं, एक कार्यकारी। सांविधिक संस्थाएं वे होती है जो संसद संसद के द्वारा बनाया जाता है, संसद के कानून द्वारा पारित किया जाता है, उसे सांविधिक संस्थाएं कहा जाता है।
संवैधानिक जैसे मानवाधिकार आयोग, ये संसद के माध्यम से पास किया गया था। दूसरा हुआ आपका कार्यकारी। कार्यकारी संस्थाएं, कार्यकारी संस्थाएं उसे कहा जाता है जो केवल राष्ट्रपति लागू कर देता है, जो राष्ट्रपति के माध्यम से उसको बनाया जाता है। कार्यकारी जैसे नीति आयोग, नीति आयोग किसने बनाया था? राष्ट्रपति के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। तो यानी कि यानी कि संस्थाएं कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, संवैधानिक, असंवैधानिक, गैर संवैधानिक। संवैधानिक जो संविधान में उल्लेख है उसे संवैधानिक, गैर संवैधानिक असंवैधानिक जो संविधान के विरोधी हैं जैसे नक्सलवाद, आतंकवाद, ये सब क्या है, संविधान के विरोधी हैं। और गैर संवैधानिक जो संविधान, जो संविधान में नहीं है लेकिन आदर्शों का विरोधी नहीं है, संविधान का कोई आदर्शों का विरोधी नहीं है। संविधान का आदर्श क्या हुआ? समाजवाद संविधान का आदर्श हुआ। पंथ निरपेक्ष, हम समझाएंगे ये पंथ निरपेक्ष क्या होता है, लोक प्रभुता, ये सब का विरोधी, ये हमारा आदर्श है कि हमें समानता का अधिकार चाहिए, हमारे नज़रों में सभी समान हो, संविधान के नज़रों में सभी समान हो, कानून के नज़रों में सभी समान हो। वो क्या हुआ? वो संविधान का आदर्श हुआ। तो वो कभी विरोधी नहीं है, बल्कि उसको लक्ष्य पूरा करने के लिए इस संस्थाएं का निर्माण किया जाता है, उसे गैर संवैधानिक संस्थाएं कहा जाता है। अब गैर संवैधानिक संस्थाएं दो प्रकार का हमने बताया, सांविधिक और कार्यकारी। सांविधिक मतलब होता है इसका निर्माण कौन करेगा? विधायिका करेगा, यानी कि संसद के द्वारा इस कानून या तो संवैधानिक संस्थाओं का निर्माण होगा। जैसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अधिनियम के तहत मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया, तो किस संस्था, मतलब ये विधायिका के माध्यम से किया गया। विधायिका कानून बनाने वाली संस्था कौन है? विधायिका है। और कार्यकारी मतलब क्या हुआ? जो कानून को जतना वे संस्थाएं जो राष्ट्रपति बनाती है, मतलब जो राष्ट्रपति के आदेश से बनेगा उसे कार्यकारी संस्थाएं कहा है। जो राष्ट्रपति के आदेश बनेगा उसे कार्यकारी संस्थाएं कहा जाएगा, ठीक है। तो जो जैसे नीति आयोग हो गया, इसमें लिख लीजिएगा संवैधानिक संस्था, संवैधानिक संस्थाएं वैसी संस्थाएं जो विधायिका के माध्यम से बनाए जाते हैं, यानी कि संसद के माध्यम से बनाया जाता है, उसे सांविधिक संस्थाएं। जैसे राज राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अधिनियम के तहत भारत में राष्ट्र मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया गया, मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया। दूसरा है कार्यकारी, कार्यकारी संस्थाएं। कार्यकारी संस्थाएं उसे कहा जाता है जो राष्ट्रपति के आदेश से बनाया जाता है। वैसी संस्थाएं जो राष्ट्रपति के आदेश से बनाया जाता है उसे कार्यकारी संस्थाएं कहा जाता है। जैसे नीति आयोग, नीति आयोग क्या है? राष्ट्रपति के आदेश से बनाया गया है, ठीक है। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। देखिए हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोगों ने पढ़ा कि संविधान किसे, मतलब संविधान क्या है, एक सैद्धांतिक रूप पर है, यानी कि संविधान में क्या चीज को दर्शाता है, सैद्धांतिक चीजों को दर्शाता है। सैद्धांतिक मतलब जो सिद्धांति, सिद्धांत रूप से कहा गया है, सिद्धांत रूप से कहा, कहा जाता है कि जो सिद्धांतिक रूप से गलत है वो व्यवहार में भी गलत होगा। तो संविधान सिद्धांतिक रूप से सही है भैया, ये संविधान को बनाने वाला कितना विद्वान होगा सोचिए। तो संविधान जो सिद्धांतिक रूप, मतलब जो जिसमें सिद्धांत को दर्शाएगा, यानी कि थ्योरी, थ्योरी और प्रैक्टिकल को समझिए। Theory that equal to constitution and practical Practical equal to polity, पीछे प्रैक्टिकल पीछे Polity. जैसे कहा गया कि साइकिल, हम लोग सब मोटरसाइकिल, अच्छा छोटा बच्चा भी वो जानता है कि पहले पहले मारेंगे होए, पहले मोटरसाइकिल को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद फिर क्लच दाबेंगे, क्लच दाबने के बाद फिर गियर चेंज करेंगे, एक नंबर। तो ये सब जानता है। लेकिन क्या अगर जानने के, अगर इतना जानने से और हम तुरंत हाईवा पर गाड़ी दौड़ाने लगे तो गाड़ी क्या हो जाएगा, टकरा जाएगा, टकरा जाएगा कि नहीं? तो ये तो क्या हुआ, ये सिद्धांतिक रूप में जो कहा गया कि ये स्टार्ट करने के बाद क्लच दाबो, क्लच दाबने के बाद गियर बदलो, गियर बदलने के बाद थोड़ा एक्सीलेटर मारो, तो ये सब क्या हुआ, ये सिद्धांतिक रूप हुआ। लेकिन व्यवहारिक रूप में क्या ऐसा हो पाएगा, उसको प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। तो जो व्यवहारिक रूप में जो प्रॉब्लम आएगा दोस्तों उसे Polity कहेंगे, और जो सैद्धांतिक रूप में जो चीज़ कहा गया उसे Constitution कहेंगे। Constitution में कहता है कि अनुच्छेद इतना, अनुच्छेद वन भारत, भारत जो है राज्यों का संघ है। अब ये सब क्यों अभी अनुच्छेद वन का चर्चा करेंगे, काहे इतना? तो संविधान कहता है कि संविधान जो है सैद्धांतिक रूप, सैद्धांतिक चीजों को दर्शाता है, जबकि Polity जो है प्रैक्टिकल चीज को यानी कि व्यवहारिक चीज को दर्शाता है। क्या क्या यानी कि कोई भी अनुच्छेद को लागू करेंगे तो अनुच्छेद को लागू करने में कौन कौन सा चुनौती आया वो हम लोग Polity में पढ़ेंगे। तो वो चुनौती को सामना का, अगर वो चुनौती आएगा तो वो कहाँ जाएगा, वो कानून जा, वो कहाँ जाएगा, वो किसके माध्यम से कानून बनाएगा, संसद के माध्यम से कानून बनाएगा। और उसका विवादों का निपटारा कौन करेगा, न्यायालय करेगा। और न्यायालय करने के बाद वो संस्थाएं बनाएगी। अगर निपटारा करने के लिए एक संस्थाएं बनाएगी तो हम लोग तीन चीज़ों के, Polity में तीन चीज़ों के बारे में हम लोग देखेंगे। तीन कारक होते हैं। पहला कौन हुआ, पहला हुआ आपका संसद का कानून, दूसरा हुआ न्यायालय का निर्णय, और तीसरा हुआ संस्थाएं। संस्थाएं भी तीन प्रकार के होते हैं, संवैधानिक, असंवैधानिक, gair samvaidhanik। gair samvaidhanik भी दो प्रकार के, सांविधिक, कार्यकारी। तो हम लोगों ने आज एक व्यापक रूप से अध्ययन किया। अब हम लोग धीरे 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 संविधान की तरफ, अगला क्लास हम लोग अनुच्छेद किसे कहते हैं, भाग किसे कहते हैं, प्रस्तावना क्या होता है, इसके बारे में हम लोग खंड, अध्याय, चैप्टर, इंग्लिश में अध्याय को चैप्टर कहा जाता है, खंड को क्लाउज, सब क्लाउज के बारे में हम लोग समझेंगे। इसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। तो आज इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।